हेलो एवरीवन, आप सभी को Niraj Classes में स्वागत है। आज मैं आप सभी को class 10th का exercise 2.2 के क्वेश्चन नंबर 1 का सिक्स पार्ट का हल करके बताऊंगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगेगा तो एक लाइक और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन है three x square minus x minus four, इसको क्या करना है, गुणनखंड यानी शून्य ज्ञात करके इसके बाद इसको जांच करना है। तो सबसे पहले तो शून्यक निकालेंगे और शून्यक निकालने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, गुणनखंड करना होगा। तो सबसे पहले फर्स्ट इंटू लास्ट करेंगे, यानी चार तिहाई बारह और बारह के गुणनखंड तोड़ेंगे। तो देखिए बारह के गुणनखंड तोड़ेंगे तो चार तिहाई बारह और चार में से तीन घटाएंगे तो एक हो जाएगा, यानी जोड़ने घटाने पर भी कितना आना चाहिए, ये माइनस एक्स आना चाहिए और गुणा करने पर बारह एक्स स्क्वायर आना चाहिए। तो चलिए ये टूट गया, कितना में टूटा है, माइनस यानी फोर एक्स और प्लस थ्री एक्स और माइनस फोर में टूटा है। आपको यह क्वेश्चन समझने के लिए आपको गुणनखंड अवश्य आना चाहिए, समझ गए। और यह गुणनखंड कैसे बनाते हैं विस्तार में इसको वीडियो भी है और इस वीडियो का लिंक भी इस, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसके साथ साथ इससे पिछले वाले क्वेश्चन में भी सही तरीके से मैं समझाया हूँ कि गुणनखंड कैसे निकालते हैं। अब क्या करना है, देखिए अब गुणनखंड इसको तोड़ दिए चार और तीन में, चार तीन को गुना करेंगे तो भी माइनस बारह आ जाएगा और माइनस चार में से प्लस यानी तीन घटाएंगे तो माइनस एक्स आ जाएगा, क्योंकि सब तरह एक्स है। अब इसके कॉमन लेना है तो देखिए इस दोनों में दोनों में एक्स है, क्या है, एक्स है, तो एक्स कॉमन लेंगे तो बच जाएगा थ्री एक्स माइनस फोर बच जाएगा और ये प्लस फोर है, यहाँ भी कुछ नहीं तो क्या कॉमन लेंगे, एक कॉमन लेंगे, एक है क्योंकि यहाँ कॉमन कुछ नहीं है तो एक कॉमन लेंगे तो यहाँ भी बच जाएगा थ्री एक्स माइनस फोर बच जाएगा। अब देखिए यहाँ यह दोनों सेम है तो यह एक कॉमन हो जाएगा, यानी three minus three x minus four हो जाएगा। और जब भी ये दोनों सेम रहेगा तो आप समझ जाइएगा कि जो हम बनाए यानी क्वेश्चन के आप जो हल किए हैं वो सही होगा। अब एक बच गया एक्स प्लस यह एक बच गया, तो यही दो गुणनखंड हुआ। अब इसको क्या करना है, शून्यक निकालना है। तो शून्यक निकालने के लिए ये दोनों गुणनखंड को यानी जीरो के बराबर करेंगे तो three x minus four is equal to zero या x plus one equal to zero. तो थ्री एक्स और ये माइनस है तो इधर आएगा तो प्लस फोर हो जाएगा और एक्स के मान हो जाएगा आपको फोर बाई ये थ्री हो जाएगा। यहाँ भी देखिए एक्स और इधर प्लस आएगा तो इधर माइनस वन हो जाएगा। तो यह क्या है, शून्यक आगे आपको दो, एक चार बट्टे तीन, एक चार बट्टे तीन आया और एक कितना आया, एक आया आपको माइनस एक आया। तो चलिए अब इसको जांच करते हैं। तो चलिए अब लिखते हैं शून्यकों का योगफल क्या होता है, माइनस बी बटे ए होता है। आप शून्यकों का योगफल की जगह अल्फा प्लस बीटा लिख भी सकते हैं और ये माइनस बी बटे ए। अब देखिए शून्यकों का योगफल, तो शून्य कितना है आपको पता है कि आया है चार बटे तीन और दूसरा आया है माइनस एक, तो माइनस एक देंगे और योगफल कर दिए और माइनस बी बटे ए है। तो देखिए माइनस बी होगा एक्स का गुणांक, तो एक्स का गुणांक देखिए एक्स का गुणांक है ये माइनस एक है, तो माइनस सूत्र से यहाँ लिखेंगे, जैसे आपको यहाँ समीकरण है आपको लिख के बता देते हैं, three x square minus x minus चार है। तो आप इसको ए समझ सकते हैं, यानी ए कहेंगे, इसको बी कहेंगे और इसको सी कहेंगे। तो ए एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है, बी एक्स का गुणांक होता है और सी अचर पद होता है। तो देखिए बी एक्स का गुणांक, तो एक्स का गुणांक कुछ नहीं तो माइनस एक होगा और यह माइनस, यह एक माइनस सूत्र वाला होगा, समझ गए। और बट्टे ए है तो एक्स स्क्वायर का गुणांक तीन होता, ये कितना है तीन है तो तीन होगा। यह समझाने के लिए आपको कि आपको यह न उतारना है। उसके बाद क्या करना है, चार बट्टे तीन और प्लस गुने माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा वन और माइनस गुने माइनस प्लस हो जाएगा एक बटे तीन। अब इसको घटाएंगे तो तीन और चार यानी लसा तीन लेंगे तो तीन में एक से गुना करेंगे तीन, एक बटे तीन, चार में से तीन गया एक बटे तीन बराबर एक बटे तीन आ जाएगा, यानी ये सही है। अब लिखते हैं शून्यकों का गुणनफल। शून्यकों का गुणनफल, गुणनफल क्या होता है, सी बटे ए होता है। आप अल्फा इंटू बीटा बराबर सी बटे ए भी लिख सकते हैं। गुणनफल कितना होगा, शून्य का आया है चार बटे तीन और गुने माइनस वन बराबर सी कितना है, सी आपको पता है कि अचर पद है इसलिए माइनस चार है और ए तीन है, तो चार में माइनस एक से गुना करेंगे तो माइनस चार बटे तीन और ये माइनस चार बटे तीन, यह दोनों बराबर है। तो आपको यह समझ में आया होगा और यह वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट में ज़रूर बताएं और अच्छा लगा तो एक लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन प्रेस भी ज़रूर करें ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच पाए। धन्यवाद।